सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज Morepen Lab के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं अभी यहाँ पे थोड़ी गिरावट हो रही है। क्या इस शेयर में गिरावट के चांसेस नज़र आ रहे हैं या मतलब अप ट्रेंड मूवमेंट ये दिखा सकता है? इस वीडियो में आगे डिस्कस करते हैं इस बारे में। क्या support level and resistance level इस शेयर का बन रहा है, ये भी आगे बताते हैं आपको इस वीडियो में। बट उससे भी पहले आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर हमने दिया था बायोकॉन का शेयर और आप देखेंगे इसके टू टारगेट ऑलरेडी डन हो चुके हैं। चलिए पहले हम मोरेपन के रिटर्न्स के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर आज तो नेगेटिव रिटर्न्स ही रहे हैं, बट इसने रिटर्न्स बहुत अच्छे प्रोवाइड किए हैं। यहाँ पर आप देखेंगे वन मंथ में इसने 62% रिटर्न्स प्रोवाइड कर दिए हैं। बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स इसने प्रोवाइड किए हैं। पास्ट सिक्स मंथ में भी अच्छे रिटर्न्स नज़र आ रहे हैं, 116%। ईयर टू डेट में 95% इसके रिटर्न्स रहे हैं, ये भी मतलब सही है। और वन ईयर में 146.47% कह सकते हैं हम यहाँ पर इसके रिटर्न्स रहे हैं। सो रिटर्न्स तो इसके अच्छे नज़र आ रहे हैं। फाइव ईयर्स में भी सही रिटर्न्स हैं, 446%। ऑल टाइम में आप देखेंगे ऑल टाइम में भी ठीक ठाक रिटर्न्स हैं, कुछ खास तो नहीं है वैसे 1%, बट ठीक है, ठीक ठाक है, कुछ नहीं है ऐसा रिटर्न्स। तो चलिए यहाँ पर डायरेक्टली चलते हैं हम, क्या सपोर्ट लेवल इसका नज़र आ रहा है। अब वैसे थोड़े गिरावट के चांसेस नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर अगर कल ये यहाँ पर ये 94 रुपीज़ के अराउंड अगर क्लोजिंग देता है, थोड़ी गिरावट के चांसेस तब हम बोल सकते हैं डेफिनेटली इस शेयर में नज़र आ सकता है। अभी जो इसका प्राइस चल रहा है 95 96 रुपीज़ के अराउंड चल रहा है, लेकिन अगर ये कल 94 रुपीज़ के अराउंड 94 रुपीज़ के अगर डाउन यहाँ पर क्लोजिंग दे देता है 94 के डाउन, सो थोड़ी गिरावट के चांसेस नज़र आ सकते हैं। 88 तक यहाँ पर मे बी पॉसिबिलिटी है, थोड़ा डाउन आ सकता है ये 90 एंड 88 के अराउंड ये आ सकता है। सो कुछ क्वांटिटी बुक करने का आप लोग सोच सकते हैं। बाकी यहाँ पर अगर ये 96.50 के अबाउ सस्टेन करता है, एक क्लोजिंग कैंडल देता है, तब यहाँ पर ये आपको जो रेजिस्टेंस दिखा सकता है आगे 105 रुपीज़ की रेजिस्टेंस दिखा सकता है। सो अपने रिस्क में आप लोग इस इस शेयर को होल्ड रखिए। काफ़ी अच्छे रिटर्न्स वैसे इस शेयर ने प्रोवाइड कर दिए हैं। सो अब तो मत ही लीजिए इस शेयर में फ्रेश एंट्री। बाकी I hope आप लोगों को वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। Thanks for watching this video.